इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्रीमती शिप्रा जैन, तुषार जैन, गुरु भक्त परिवार मेरठ, श्रीमती पूनम जैन, श्री रवीश चंद्र जैन, शुभम, आयुष जैन, सपरिवार टूंडला, जिला फिरोजाबाद, यूपी, श्रीमती नीनू लोकेंद्र, सिद्धि जैन, मुरार ग्वालियर, श्रीमती त्रिशला जैन, डॉक्टर मोनिका, डॉक्टर नीरज जैन, निखिल सेजल, पश्चिम विहार, दिल्ली, श्रीमती संतोष जैन, श्री विशाल चंद जैन, श्रीमती पूनम जैन सीएमए, पंकज जैन, अमित जैन, राशि जैन, उन्नति जैन, सेक्टर सैंतीस, नोएडा, पारसमल, इंदिरा देवी, संजय, विनीता, अजय, नीतू बाकलीवाल, सूरत, श्री विनोद चंद जैन, मिलेनियम, श्रीमती नीता जैन, समस्त गुरु भक्त परिवार, फिरोजाबाद।
धर्म स्नेही सत श्रद्धालु भव्यवर पुंडरीक पुण्यात्मा महानुभाव, आचार्य भगवान SamantBhadrSwami द्वारा विरचित रत्नकरंड श्रावकाचार की वाचना के अंतर्गत षष्ठम अधिकार पर चर्चा चल रही है, जिसमें समाधि और संलेखना की विधि के संबंध में आप और हम लोग देख रहे थे। विगत दिवस श्लोक नंबर 126 को देखा था। आज श्लोक नंबर 127 पर चर्चा करते हैं। संलेखना धारण करने वाला किस प्रकार क्रमशः आगे बढ़ता है। पहले समाधि व संलेखना में बाधकतम कारणों को दूर करता है। राग को, मोह को, द्वेष को, कषाय की तीव्रता को, परग्रह को दूर करता है। पर ग्रह आदि का त्याग करके मुनि महाराज के पास पहुंचता है। बाद में दीक्षा को स्वीकार करता है या वह जीवन के लिए महाव्रतों को स्वीकार करता है। जिसने पूर्व में महाव्रत स्वीकार कर लिए हैं तो अपनी साधना को निर्मल बनाने की चेष्टा करता है। जिन्होंने सद्य ही महाव्रतों को स्वीकार किया है तो वह पूर्व संस्कार का अभाव होने से व्रतों में दोष न लगे, इसलिए गुरु या साधवी जनों के साधनों के सानिध्य में रह करके अपने व्रतों को निर्दोष पालन करने की कोशिश करता है। उसमें भी कहीं संक्लिष्टता न बने तो अपने आगे बताया शोकम भयम अवसादम इत्यादि श्लोक कह करके शोक, भय, अवसाद, क्लेद और कालुष, अरति भाव, इन सब का परित्याग करता है। चाहता है कि चित्त में क्षण भर के लिए भी क्षोभ न उत्पन्न हो, संक्लेशता किंचित भी उत्पन्न न हो।
और ये सत्य बात है, जब संलेखना धारण करने वाला वह आराधक आराधना में संलग्न है, दर्शन, ज्ञान, चारित्र, तप सम्यक के साथ, तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चार, सम्यक तप, इन चार प्रकार की आराधना में संलग्न है। इन चार के धारकों की भक्ति आदि में संलग्न है। इन चार आराधनाओं के गुणों का चिंतन करता है। इनसे सहित कारण परमात्मा व कार्य परमात्मा का चिंतन करता है, बहुत विशुद्धि बढ़ती है। जब विशुद्धि के मार्ग पर व्यक्ति चलता है तो संक्लेशता आसपास भटकती नहीं है। जैसे जब कोई व्यक्ति सीढ़ियाँ चढ़ता है ना, तब उसकी दृष्टि ऊपर की ओर होती है और उसके पैर आगे की ओर बढ़ते चले जाते हैं। उसका अंदर का उत्साह, सत्व, बल, वीर्य आदि को प्रकट करके फिर वो आगे बढ़ता है। ज्यों-ज्यों आगे बढ़ता चला जाता है त्यों-त्यों उसे और आनंद आता है। पाप प्रवृत्तियां, कषाय भाव, वासनाएं व वेदनाएं उसे दूर होती चली जाती है। उस आत्मा को पकड़ना भी चाहें तो पकड़ नहीं पाती हैं। वह इतना अपने आप में जागरूक रहता है कि वे दुष्कर्म, दुष्भाव, दुष्प्रवृत्तियां, दुर्वचन उसे पकड़ नहीं पाते। जिस प्रकार चिकने व्यक्ति के द्वारा, चिकने व्यक्ति को किसी दुर्बल व्यक्ति के द्वारा, जिसके सिर पर बाल नहीं और पहलवान है, शरीर चिकना है, उस व्यक्ति को पीछे से भाग करके किसी दुर्बल व्यक्ति के द्वारा पकड़ना बड़ा कठिन है। ऐसे ही दुर्भावों को, दुष्कृत्यों को, दुष्प्रवृत्तियों को, दुर्वचनों को जिनको पीछे छोड़ करके आ गया है, आगे बढ़ गया, उसे पकड़ना कठिन है। जैसे स्टेशन पर एक व्यक्ति साइकिल से चला आ रहा था और वह ट्रेन में बैठना चाहता था। ट्रेन ने सीटी लगाई और ट्रेन स्टार्ट हो गई। वह साइकिल से उतर करके टिकट ले, यद्यपि उस समय ट्रेन की गति मंद थी तो टिकट लेने के लिए गया और टिकट इतनी द्रुत गति से हो गई ट्रेन की गति कि वह साइकिल से अब ट्रेन को पकड़ना उसके लिए मुश्किल है। ऐसे ही जिन को छोड़ दिया है उन दुर्भावों के द्वारा उस आत्मा को पकड़ा जाना बड़ा मुश्किल है। आप ये ना सोचना कि व्यक्ति जीवन के अंत में कल्याण नहीं कर सकता, कर सकता है।
उसकी सत्ता में पुण्य पड़ा हो तो कल्याण की भावना जागृत हो जाए, कल्याण के निमित्त मिल जाएं और वह संपूर्ण पुण्य का सदुपयोग करते हुए संक्लिष्टता की हानि करता हुआ विशुद्धि को बढ़ाता चला जाए तो अपने कल्याण करने में समर्थ हो सकता है। जैन दर्शन में असंभव कुछ भी नहीं है। जैन दर्शन में तो यहाँ तक बताया, व्यक्ति अंतरंग से जागृत हो जाए तो सप्त व्यसनी भी जीवन के अंत में अपना कल्याण कर सकता है। किसी को बुरा मत कहो, किसी को ये कह करके घृणा मत करो ये तो पापी है, क्योंकि वे आत्मा भी कब पाप से मुक्त होकर के परमात्मा के मार्ग पर बढ़ जाए कुछ नहीं कह सकते। और यदि जो व्यक्ति पुण्य से आज सहित है, कब वह अहंकार से मुक्त होकर के पतित हो जाए, पुण्य के मार्ग से पाप के गर्त में गिर जाए, कुछ नहीं कह सकते। इसलिए जो आराधक आत्मकल्याण के पथ पर अग्रगामी हुआ है उसे फिर आगे अपनी साधना को कैसे बढ़ाना चाहिए। आचार्य महोदय बता रहे हैं, एक क्रम बता रहे हैं। अब वो समाधि के लिए आ गया, दीक्षा ले ली, तो अब दीक्षा ली, उसके परिवारीजन भी उसके साथ लगे हैं, भक्तगण भी बहुत हैं, उसके स्वजन परिजन भी बहुत हैं, बहुत बड़ा एक भीड़ का मेला सा लग गया है। अब वो आहारचर्या के लिए निकलते हैं तो कहते हैं महाराज जी आप तो एक काजू की बर्फ़ी खाओ, ये मुनक्का किस्म की चटनी खाओ महाराज जी, आप तो ये ड्राई फ्रूट्स है ना, अखरोट है, चिरौंजी है, बादाम है, इसके लड्डू बनाए हमने माँ बाप के, ये खाओ महाराज जी। आप तो महाराज जी हमारा मन कर रहा है आप मुनि बने आप, आप तो घी पियो घी, आप तो इस गरिष्ठ मावा को सेवन करो, अन्न वगैरह क्या लेना छोड़ो। और यदि उस नए आराधक के पास उनके गुरु महाराज नहीं हैं, अनुभवी निर्यापकाचार्य नहीं है, साधर्मी बंधु नहीं है, और कहीं कदाचित वह गरिष्ठ आहार करने में लग गया तो स्वास्थ्य खराब होकर के वह अपनी संयम की विराधना कर लेगा, वह संयम की साधना न कर पाएगा, आराधक नहीं बन पाएगा, संलेखना व समाधि की अवस्था को प्राप्त नहीं हो पाएगा। तो क्या करे फिर? भीड़ लगा करके चर्चा करना प्रारंभ कर दे। महाराज जी पहले हम ऐसे खेलते थे, हमने आपने साथ साथ व्यापार किया था महाराज जी, फिर आपको याद है हम वहाँ पर गए थे, फिर वहाँ पर ऐसा हुआ था, जंगल में फंस गए थे, वहाँ का याद है महाराज जी जब नाव में बैठे थे, अरे आपको याद है जब अपने गृहस्थ जीवन में थे तो उस समय ऐसा करते थे, वहाँ आग लग गई थी, वहाँ पर ऐसा हुआ था ना जब जेब कट गई थी, वहाँ ऐसा हुआ था ना। तो ये आलतू फालतू बातें वे आराधक न करता है और न सुनता है। फिर क्या करे?
भोजन के लिए आपने मना कर दिया कि गरिष्ठ भोजन मत करो, चर्चाओं के लिए मना कर दिया या तो चर्चा मत करो, तो करे तो करे क्या? तो क्या करे? ज्ञान ध्यान तपो रक्तः, वह अधिकांशतः मौन प्रवृत्ति को धारण करे। स्वाध्याय सुनने में, स्वाध्याय करने में, गुरु के पास प्यासे चातक की तरह से बैठ जाए, जो गुरु महाराज निरापकाचार उपदेश देते रहें उसे सुनता जाए तो आराधक का कल्याण हो जाएगा। और उनकी समीपता, भगवान की समीपता, जिन वचनों की समीपता, गुरुजन की समीपता, उसकी संकलिष्टता की हानि में प्रबल निमित्त हैं, उसकी विशुद्धि में प्रबल निमित्त हैं। और आहार आदि क्या करना है? अब तो उसे आराधक को सोचना चाहिए, मैंने गृहस्थ जीवन में बहुत खाया पिया, अब तो मेरा शरीर क्षीण हो रहा है, उपसर्ग आ गया, दुर्भिक्ष है या बुढ़ापा है या रोग ने घेर लिया, अब मेरे जीवन की आगे कोई संभावना नहीं है कि मैं कितना क्या जी पाऊंगा। तो क्या करना चाहिए? अब उसे आहार के प्रति आसक्ति का त्याग, सबसे पहले वह गरिष्ठ भोजन करने का त्याग करे। क्यों? गरिष्ठ भोजन वह पचा नहीं पाएगा, उसका स्वास्थ्य खराब हो सकता है, आंतें खराब हो सकती हैं, लीवर खराब हो सकता है, और भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है। चिकनाई ज़्यादा खाली तो हार्ट है वह गड़बड़ हो सकता है, और कोई दिक्कत हुई, मीठा ज़्यादा खा लिया, डायबिटिक हो गया तो किडनी खराब हो सकती है, आँख खराब हो सकती है। कि बॉडी का कौन सा पार्ट, इस शरीर का कौन सा अवयव कब वो ये है अपने कार्य को करने में असमर्थ हो जाए, कोई नहीं जानता। और असमर्थ होता है तो फिर उस आत्मा को संक्लिष्टता बन जाएगी। इसलिए यहाँ कहा आचार्य भगवान SamantBhadrSwami ने, आहारम परिहाप्य, श्लोक पढ़े उनकी भाषा में ही, आहारम परिहाप्य क्रमशः स्निग्धम विवर्धयीत पानम स्निग्धम च हापयित्वा खरपानम पूरयीत क्रमशः। वे आराधक सबसे पहले गरिष्ठ भोजन का त्याग करें। जो गरिष्ठ भोजन है, गरिष्ठ भोजन, हर भोजन गरिष्ठ हो सकता है यदि वह भोजन उसकी सामर्थ्य, पाचन की सामर्थ्य से अधिक है तो। जिसकी पाचन शक्ति ठीक है तो उसके लिए वो गरिष्ठ नहीं, किंतु पाचन शक्ति कमज़ोर है तो गरिष्ठ भोजन वह रसों से समन्वित, घृत आदि, तैल आदि, दुग्ध आदि से समन्वित, खीर आदि या मेवा मिष्ठान आदि से समन्वित जो भी भोजन है, या पनीर के पकौड़े चल रहे, कहीं पनीर पराठा चल रहा, कहीं पूड़ी कचौड़ी, ये सब चल रहे, तो ये उसे छोड़ देना चाहिए। अब तो क्या करना चाहिए उसे? सादा भोजन, दाल छिलके वाली सिंपल और रोटी, सूखी रोटी, चिकनी रोटी पचा पाए न पचा पाए बस। फल का प्रयोग करे, सब्जी का प्रयोग करे, जूस का प्रयोग करे। अब इसमें भी क्या है, क्रमशः धीमे धीमे इसमें भी कम करता चला जाए, कम करता जाए। आहारम पर्याप्त, आहार को छोड़े, ठोस पदार्थ कम ले और क्रमशः स्निग्ध विवरित ये पानम, वह क्रम क्रम से पेय पदार्थ ज़्यादा ले। दूध पिए, कभी जूस भी पी सकता है, रस पी सकता है, तक्र आदि का ग्रहण कर सकता है, कभी रोटी भी लेता है दाल आदि में डाल करके, सब्जी में डाल करके लेता है। किंतु ऐसा नहीं कि ठोस की मात्रा ज़्यादा ले और पेय की मात्रा कम ले तो फिर उसे प्रमाद आएगा, साधना नहीं होगी। तो वह क्या है, पेय की मात्रा को धीमे धीमे बढ़ाता जाए और ठोस जो खाद्य सामग्री है उसे कम करता चला जाए। तो वे आहारम पर्याप्य, आहार को छोड़ करके क्रमशः, एक साथ नहीं, आचार्य महोदय क्या कह रही हैं, क्रमशः आहार को छोड़े, ठोस आहार को धीमे धीमे कम करता चला जाए और पेय पदार्थ को धीमे धीमे बढ़ाता चला जाए। ऐसा नहीं एक साथ हमने तो त्याग कर दिया आजीवन के लिए, हम कुछ खाएंगे नहीं पिएंगे नहीं, ऐसे त्याग करना नहीं होता है। हमारे गुरु महाराज पूज्य आचार्य श्री VaunandiJi maharaj बहुत अनुभवी निर्यापकाचार्य थे। उन्होंने स्वस्थान से बैठ करके ही कई साधकों की समाधि का निर्देश दिया और उत्तम समाधि कराने में विनिमित्त बने। और उन्होंने अपनी भी समाधि बड़ी अच्छी तरह से की, क्रम से त्याग किया। वो कितने समय वर्षों से अभ्यास करते चले जा रहे थे, अभ्यास करते चले जाते गुप्त रूप में। मौन साधना, उपदेश आदि देना से छोड़ दिया, ध्यान ज़्यादा लगाना, वार्तालाप से कुछ नहीं, एकांत में रहना, और शनई शनई खाद्य पदार्थों त्याग करते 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 अंत में कितने यानी कितने दिनों से पेय पानी आदि लेते चले जा रहे थे। बाद में उन्होंने तीन दिन की हमसे लेखना लेकर के अपने पार्थिव शरीर का परित्याग कर दिया था। तो यहाँ बताया कि आहारम परिहापे खाद्य सामग्री, स्वाद्य सामग्री और लेय सामग्री, इनको धीमे धीमे घटाता जाए। फिर क्रमशः स्निग्धम पेय सामग्री को बढ़ाए, क्रमशः स्निग्धम विवर्ध येत पानम, और उसकी वृद्धि करते जाए, पान पदा पानक जो हैं उन्हें बढ़ाता जाए। वह एक साथ छोड़े नहीं कि शरीर में जल तत्व की मात्रा कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो आकुलता बनेगी, संक्लेशता बनेगी। तो जल तो एंड एंड तक वह जल है, तक्र है, खरपान है, इमली का पानी आदि है, माड़ है चावल का इत्यादि, वो चीज़ लेता जाता है। वही आचरण वो कह रहे हैं इस स्निग्धम च हापेत्वा। पहले तो बताया कि ठोस आहार को क्रम क्रम से कम करता जाए और तल पदार्थों को क्रम क्रम से बढ़ाता चला जाए। जैसे माना कि पहले दाल लेता तो गाढ़ी दाल लेता था, उड़द की दाल बहुत गाढ़ी घी डाल करके ऐसे लेता, उड़द की चंदिया भी खा रहा, उड़द के करने में और कुछ आइटम बनवा करके ठरूला बड़ा बना के खा रहा, गरस गरस भोजन कर रहा, तो हम पकौड़ी वकौड़ी खा रहा। किंतु बाद में अब तो भैया उड़द की दाल भी छोड़ो, मूंग की दाल पर आ जाओ, उसमें भी पानी ज़्यादा, मूंग की दाल कम, थोड़े बहुत चावल कहीं पड़े हों, तो इस प्रकार से वो एक क्रम क्रम से, तो उससे क्या होता है, आप सोच रहे होंगे इसे त्याग क्यों कराना। देखो सत्य बात यह है, जब सात्विक भोजन किया जाता है तब निस्संदेह परिणामों में निर्मलता आती है और नीरसता आती है, राग और द्वेष मंद होने लगती है, कषाय मंद होने लगती है। फिर आचार्य महोदय कह रही हैं, इस स्निग्धम च हापेत्वा, अब जो स्निग्ध पदार्थ थे, पेय थे, पानक जितने भी थे, उनको भी क्रम क्रम से छोड़ करके, एक साथ नहीं, क्रम क्रमशः, क्रमशः शब्द का उपयोग यहाँ भी करना है, वहाँ भी करना है। तो क्रमशः हापेत्वा छोड़ करके फिर क्या करे, खरपानम पूरित क्रमशः, फिर वह क्रमशः खरपान के द्वारा, खरपान का अर्थ होता है इमली का खट्टा पानी है या चावल का माड़ आदि है या पतली छाछ है, उसको ले, कभी सादा पानी है जो उष्ण उष्णोदकम गर्म किया हुआ जल, उसको ग्रहण करता है। इस प्रकार से कभी वह मुनक्के का पानी भी ले सकता है, यदि पेट में मल जम गया है तो अनार का जूस ले सकता है, कभी आंवले का पानी भी लेता है। ये क्षारीय पदार्थ लेता है जिससे उदर साफ रहेगा और मल नहीं ठहरे तो उसे विशुद्धि बढ़ती है, उसे उत्साह बनता है, आनंद आता है। और मल कहीं ठहर जाए तो उसी बड़ी तड़फन बेचैनी होती है, गला सूख रहा है तो फिर वे थोड़ा घृत की मात्रा डाल करके रस आदि में, पानी आदि में दिया जाता है। या कई बार तैल के कुल्ली भी कराए जाते हैं, जैसे कंठ अवरुद्ध न हो, जिह्वा चिपक न जाए, तो ये अनुभवी निर्यापकाचार होते हैं। तो इस प्रकार से विधि पूर्वक वह छपक की, आराधक की संलेखना में सहयोगी बनते हैं। तो खरपान पूरित क्रमशः, क्रमशः खरपान जो पदार्थ हैं उनको क्रमशः क्या पूरित, उनसे ही अपने उदर की पूर्ति करे। फिर शनि शनि और क्या करना चाहिए, ये क्रम भी महीनों का वर्षों का चलता है, ऐसा नहीं है कि चार दिन में सब त्याग करा दिया। जो बारह साल की संलेखना ली जाती है तो बारह साल की संलेखना में क्रम क्रम से चार साल पहले खाद्य पदार्थ का, फिर पेय का, फिर उसका धीमे धीमे त्याग करते चले जाते हैं। तो इस प्रकार आराधक अपनी साधना आराधना करता है। आज बस इतना ही, शेष चर्चा बाद में करेंगे। जय बोलिए श्री शांतनाथ भगवान की, परम पूज्य आचार्य गुरुदेव श्री विद्यानंद महाराज की, अहिंसा में विश्व धर्म की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्रीमती शिप्रा जैन, तुषार जैन, गुरु भक्त परिवार मेरठ, श्रीमती पूनम जैन, श्री रवीश चंद्र जैन, शुभम, आयुष जैन, सपरिवार टूंडला, जिला फिरोजाबाद, यूपी।
श्रीमती नीनू लोकेंद्र सिद्धि जैन मुरार ग्वालियर, श्रीमती त्रिशला जैन, डॉक्टर मोनिका, डॉक्टर नीरज जैन, निखिल सेजल, पश्चिम विहार दिल्ली, श्रीमती संतोष जैन, श्री विशाल चंद जैन, श्रीमती पूनम जैन सीएमए, पंकज जैन, अमित जैन, राशि जैन, उन्नति जैन, सेक्टर सैंतीस नोएडा, पारसमल, इंदिरा देवी, संजय, विनीता, अजय, नीतू बाकलीवाल सूरत, श्री विनोद चंद जैन मिलेनियम, श्रीमती नीता जैन, समस्त गुरु भक्त परिवार फिरोजाबाद।